पुर्व एशिया शिकर संवेलन में कहा कि हमें धर्म और आतंगवाद के बीच किसी भी संबंद को खारिज करना चाहिए उन्होंने कहा कि साइबर और अंत्रिक्ष जैसे क्षेत्र संपर्थ तथा संब्रत्ती बढ़ाने के लिए होने चाहिए ये संगर्ष के नए ख्षेत्र नहीं बनने चाहिए पुर्धानमंत्री नरेंद्र मोधी की रूस के पुर्धानमंत्री दमित्री मेद्वेदेव के साथ हुई दिपक्षे मुलाकात पुर्धान मंत्री ने भारत और रूस के सम्मंदों में और भी मजबूती आने का जताया भरोसा मेद्वेदेव ने भारत को अभिन सयोगी बताया वाने जो मंत्री निर्मला सीता रमन ने कहा कि भारत और अमेरिका ने डबलू टियो में खाद्य सुरक्षा के मुद्धे पर गतिरोध को हल किया उन्होंने बताया कि भारत का प्रस्ताव अब डबलू टियो के आम परिशद के अनुमूर्दन के लिए जाएगा और अमेरिका इसका समर्धन करेगा बेघर लोगों को आश्रे उपलब्द करवाने के लिए उठाये गए कदम सुनिशित करने के लिए उचतम नयाले ने केंदर से सभी राज्यों के प्रमुक सच्चिवों की बैटाग बुलाने के लिए कहा महराश विदान सबा से कॉंग्रेस के पाँच विदायकों की निलमन को भाजपा ने ठीक करार दिया भाजपा प्रवक्ता संबित पात्रा ने कहा कि लोकतंत्र को ठेस पहुँचाने वाले को सजा मिलने चाहिए महराश में राजपाल के साथ धक्का मुक्की के मामले पर अपनी प्रितिक्रिया देते हुए कॉंग्रेस नेता राशे दलवी ने कहा कि ये सदन के बाहर की घटना है और उस पर स्पीकर को कारवाई का अधिकार नहीं है रिजर्व बैंक के गवर्नर रगुराम राजन ने कहा है कि माइक्रो फाइनेंस कंपनियों से कर्ज लेने वालों को मनमाने ब्यासदर से सनक्षन मिलना चाहिए उन्होंने कहा कि रिजर्व बैंक यस महीने क्यांते तक छोटे और पेमेंट बैंकों के लिए आवेतना मंत्रित करेगा आज के शुरुवाती कारुबार में सेंसेक्स 90 अंग बढ़कर 28,099 पर खुला निफ्टी भी 25 अंग बढ़कर 8,408 पर खुला आज के शुरुवाती कारुबार के दौरान डॉलर के मुकाबले रुपिया 2 पैसे की मामूली तेजी के साथ 61,40 पैसे प्रति डॉलर पर खुला कल के कारुबारी सत्र के दौरान डॉलर के मुकाबले रुपिया 4 पैसे सुधर कर 61 रुपए 51 पैसे 50 डॉलर पर बंद हुआ था नेटों ने रूस पर आरोप लगाया है कि रूसी सैनिक और हतियार पिछले दो दिनों से पूरवी यूकरेन में दाखिल हो रहे है रूस ने इन आरोपों से इंकार किया है मास को लगातार कह रहा है कि ये यूकरेन के अलगावादी विद्रोयों का काम हो सकता है किसी धूमकेदू पर पहली बर प्रोब रॉकेट उतार कर यूरोप ने धिहास रचा लेकिन पुछल तारे की सत्या पर उतरने के बाद रोबोट खुद को सही तरह से इस्तापित नहीं कर पाया धर्थी पर इसका नियंतरन करने वाले विग्याने इस बात से हैं चिंतित रेफरीजेंडर के आकार वाला प्रोब फाइली प्रत्वी से 51 करोड किलोमेटर से अधिक दूरी परिस्तित 67 पी चुरियो मोग एरा सिमेन को नामक धूमकेदू पर उतारा गया था